बच्चे आज आसे देखांगे चाप्टर नमबर 18 जिदा सीर्षक है दोस्ती तो बच्चों आज हम लोग देखेंगे चाप्टर नमबर 18 जिसका टॉपिक है दोस्ती प्यादे हम लोग hard words यानि कठिन चब्द पढ़ते हैं तो जैसे कि ये है पिंड, मित्तर, सियाने, जानसे, समझोता, डुल, भूल, दोस्ती, वर्तनी, वांडर और दोखा एक वार्दी गल है, एक पिंड वीचे एक सरदार सी, उस ता नासी बिंदर तो एक बार की बात है, एक गाह में एक सरदार था, जिसका नाम था बिंदर उसे बिंड विच एक जट रहेंदा सी और उसी गवं में एक जट रहता था जिसका नाम था बंदू उस था बंदू उस जाना सी बंदू दोहां दी दोस्ती बहुत पक्की सी तो दोनों की दोस्ती बहुत ही पक्की थी एक बार उना दोहा ने इक गाह खरीदी तो एक दिन के बाद है दोनों ने मिलके एक गाह खरीदी कोछ दिन ता ओधोवे इकटे गाधी सीवा कर दे रहे अते दोध पीन दे रहे पर बन्तू बहुत चलाक सी अते भिंदर बड़ा पुड़ा सी तो गाह खरीदने के बाद दोनों में दोस्ती बरकला रही और दोनों मिलके इकटे होके गाह का दूद पीने लगे पर बन्तू जो है वो बहुती चलाक था और भिंदर बहुती भूला था एक दिन बन्तू ने भिंदर नो आख्या चल सरदारा आजा हो आप दोएं गाहनों पांट लेए तो बन्तू ने भिंदर को बूला कि चलो हमनों दोनों मिलके गाहे को बाट लेते हैं भिंदर विचारा बन्तू दिकालना समझ सक्या तो बन्तू जो था भूला था और वो बन्तू की जाल को समझ नहीं सक्या वो उस दे जहासे विच आ गया अते गावर्णर लई सहमत हो गया और फिर वो बंतु की जहासे में आ गया और गाईं को बाटने के लिए तयार हो गया बंतु ने अगला हिस्सा भिंदर नो दे दिता अते पिछला हिस्सा आपने लई मांग लिया तो पाटने में उसने धोखा किया और बिंदर को उसने आगे वाला हिस्सा और पीछे वाला हिस्सा उसने खुद मांग लिया बिंदर गानू पठे पाया करे अते बंतु गादा दोद चोल लिया करे तो जैसा कि बंतु बहुत चलाग था बिंदर क्या करता था उसको गाएं को सारा चाना सारा चारा और खाने की चीज़े वो देता रहा उपर से बंतु गाएं का दोद निकाल लेता था इन जे तुखे नाड ओ गादा सारा दोद पी जाया करे और फिर ऐसे ही धोका देखे वो बंतु जो है गाएं का सारा दोद वो पी जाया करता था कुछ दिन ता बिंदर ये सब करता रहा पर ओ दिलों बहुत ओक्खा अते दुखी रैन लग प्या सी तो कुछ दिन तक तो बिंदर जैसा पंदु बोलता था वैसा ही करता था बट वो दिल से बहुती दुखी था एक दिन उसने अपने एक स्याने मितर नो सारी गल्ड सुनाई कि ओता गानों पठे पौनदा है दुख सारा बंतु पी जानदा है तो एक दिन उसने बिंदर ने अपने एक दोस्त को सियाने मतलब अच्छे मित्र को अपनी सारी बात बताई कि वह गाये को चारा वो खिलाता है और दूद सारा बंतु पी जाता है बिंदर दे सियाने मित्र ने बिंदर नो एक जुगत दसी जदो बंतु दोद चोन रग्यता ओ गाहते सेर वेचे डंडा मार दिया करे तो उस्तियाने मित्र ने बिंदर को एक जुगत मतलब तरकीब बताई जैसा कि जब भी बंतु दूद निकालने लगे तो वो बिंदर जो है गाहे के सिर में एक डंडा मार दिया करे इंज करन नाल सारा दूद टूल जाया करेगा ते तंग आके बंतु तिरे नाल अपने आप ही समझौता कर लवेगा ते तेनों अधenser दूद दे धिया करेगा तो ऐसा करने से काहे को मारने से क्या है सारा दूद केर जाएगा और बंतू जो है वो तुमसे अपना आज़ा दूद बार्टे के लिए त्यार हो जाएगा बिंदर ने जुगत सुनी तक बहुत खुश हो जा अति उस दिन तो ही ये जुगत बरतनी शुरू कर दी थी बिंदर ने जैसे की सुना अपने मित्र की बात वो घर गया और उसी दिन से वो अपनी तरकीव को करने लगा बंतू ज़तो दूद चोड लगदा बिंदर कहा दे सेर्विच डंडा मार दिन्दा बिंदर ने इस तरह करन नाल बंतू दूद ना चोड़ सक्या तो बिंदर जब भी बंतू के पास होता और बंतू गाये का दूद निकालता था तो बिंदर क्या करता था गाये की सिर्में एक डंडा मार दिता था कोंचे तिन इन्छी नांग गये अखेर वेचे बंतू ने तंगा के भिंदर नू अपने कोल बिठाया अते दोहाने आपस वेचे समझाता कर लिया कुछ दिन तक तो वैसा ही चलता रहा बट एक दिन क्या हुआ कि बंतू ने भिंदर को बुलवाया और अपने पास बिठा लिया समझाता करने के लिए बंतू बिंदर नू दूद्धा अधा हिस्सा वंड के देने लग पिया और फिर ऐसा हुआ कि बंतू जो है बिंदर को दूद का अधा हिस्सा वो देने लग गया बंतू ने बिंदर नाल चलाकी करने छड़ दिती और फिर ऐसा हुआ आखिर में कि बंतू ने बिंदर के साथ चलाकी करने छोड़ दी और फिर वैसा होता था कि दोनों ही जेवा करते थे और दोनों ही गाएं का दूदबो पिनने लग गया थे तो ये था आपका चाप्टर दोस्ती धन्यवाद